जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है। अध्याय सुल्ल देव असुर संपत विभागयोग श्लोक चार दंभो दर्पो भिमानस्च क्रोध पारुश्यम येवच अज्ञानंच अभिजात श्या पार्ध संपदम गीताचारे श्रीक्रिष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को देव असुर संपत विभागयोग की सिछा दे रहे हैं। परमात्मा कह रहे हैं अर्जुन अब तक मैंने उन दिव्य गुणों का उलेख किया है जिने विक्सित करना चाहिए। अब मेरे दुआरा उन दुर्गुणों का सारान सुनो जिने त्याग करना चाहिए। विगुण है नाम और प्रसिद्धी के लिए दान करना, एहंकारी होना, वन्स, सिक्छा और धन पर गर्व करना, दूसरों को चोट मोहचाना, बुरा स्वभाव रखना, अच्छे लोगों के प्रती असिष्टता करना, आत्मा और परमात्मा के बीच के अंतर को ना जानना, क्या करें और क्या ना करें से अन्भिग्य रहना, हे अरजुन, ये सभी दुर्गुण हैं, और यदि ये किसी में हैं, तो इसका मतलब कि वे परमात्मा के विरुद्ध हैं, वे मेरे विरुद्ध हैं, ऐसा कहकर, श्रिक्रिष्न परमात्मा उन दुर्गुणों का सारांस ब पसंद नहीं इसलिए उन बुरे गुणों को तुरंत एक एक करके त्याकने का प्रयास करते हुए और खुद को श्रीमर नारायन को पसंद करने वाले तरीकों से ढालने का प्रयास करते हुए श्रीमर नारायन को प्राप्त करना अपने जीवन का लक्ष बनाते हुए और उनके प्रती समर्पन करते हुए आईए हम श्रीकृष्ण परमात्मा के शब्दों को श्लोक के रूप में वैसे ही दोराने का प्रैत्म करें जैसे वे हैं दंभोदर्पो भिमानस्चा क्रोधपा रुश्यमे वचा अज्ञानंचा भिजातस्या पार्ध संपद मा सुरीम श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में आठ कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीकृष्ण कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनमतव जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की हैं आए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ कर्मों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूँगा कि यह आठ प्रत ग्याएं हमें करनी चाहिए कृप्या आप सभी इने अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्री कृष्ण को अपना वचन देते हुए आए हम सभी श्री कृष्ण के सुंदर चहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद कानुभव करें जै श्रीमन नारायन यह है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं हमेशा आपका भगत रहूँगा हमारा तीसरा वचन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूँगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूंगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पाँच हुआ वचन याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमन भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा किये हैं और आशिरवाद दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रदान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भगतों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अप परिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये हैं प्रति दिन श्रीमन नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे श्रीमन नारायन करिशे वचनम तव जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन स्रीमन नारायन आसुरीम वूम दंभोदर्पो भिमानस्चा क्रोधप्पारुष्यमेवचा अज्ञानंचा भिजातस्या पार्धसंपदमासुरीम जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोध हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रतिदिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायानस्त्रम का पार्ठ करें नारायनस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायानस्त्रम वेबसाइट पर जाएं जोकी है www.narayanaustrum.org और registration में अपना नाम और email प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई email पर आपको नारायन अस्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन अस्त्रम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भगतों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन स्त्रम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला श्री विश्नु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन